नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर नेखिल आप सभी का बहुत बहुत श्वागत है मेरे यूटूब चैनल पे दोस्तों आज किस बीडियम हम बात करने वाले हैं आपसे R41 ड्रॉप्स के बारे में यहाँ डॉक्टर रेगवे कंपनी का ड्रॉप है इसका यूज मरदाना कमजोरी में किया जाता है यदि आपको मरदाना कमजोरी है आपको ED की प्रॉब्लम्स हो गई है काफी लंबे समय से इस समस्या से आप शफर कर रहे हैं तो आप डॉक्टर रेगवे कंपनी का R41 ड्रॉप यूज कर सकते हैं विसे साउधानी हमें तीन बातों का यहाँ दिहान रखना है कि इसका डोज सबसे ज़्यादा मायने डखता है कि इसका डोज हमें किस तरह से यूज करना है दूसरा नंबर पर यहाँ आता है दोस्तों यदि हम डॉक्टर रेगवे कंपनी का ड्रॉप यूज कर रहे हैं तो साथ में कौन सी ऐसी होमोपेटिक मैडिसिन हम यूज करें ताकि हमें और वी इफेक्टिर विजल देखने को मिले जो इसके साथ इस कंटेंड में यहाँ बिल्कुल भी नाई मिलाई गई है में हाँ पर डॉक्टर रेगवे कंपनी का जो ड्रॉप है उसमें जो कंटेंड मिलाए गए हैं बहाँ भी आपके साथ एक्स्प्लेंड करूँगा जो अलग से हमें यूज करने हैं दूसरी बात आती है तीसरी बात यहां आती कि दोस्तों कुछ डाइट हमें सप्लेमेंट अलग से लेने होते हैं और कुछ परेज हमें अवश्य करने होते हैं इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिलने वाली है यदि आप Dr. Regback Company का drop यूज करते हैं तो इस वीडियो को आप अंतक देखें यदि आप यूज करना चाहते हैं तब भी आप इस वीडियो को अंतक देखें ताकि पूरी जानकारी आपको मिल सके और आप जादस से जादा benefit उठा सके तो चलिए देर न करते इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं यदि आप हमारे चैनल से जूड़ना चाहते हैं तो रेट कलर की बटन दवा कर चैनल को सस्क्राइब कर लें सांधी सांध वेल आइकन की घंटी को जरूर पेस करें ताकि सभी latest medicine की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके तो चलिए दोस्तों बात करेंगे डॉक्टर रेगबे कंपनी का R41 डॉप्स के बारे में दोस्तों यहां काफी effective drug है इसका use मरदाना कमजूरी में किया जाता है जिन पैसेंटों को भी ED की प्रोब्लम हो जाती है जिन पैसेंटों को भी बहुत ज़दा सरीर में weakness हमेशा लगी रहे weakness मैसूस होते रहती है हमेशा ठका ठका मैसूस होते है mental debility की problem हो जाती है तो उसमें इस drop का use किया जाता है यदि आपके penis में proper तरीका से erection नहीं आता performance करने आप जाते हैं और जल्दी से performance कर नहीं पाते हैं जल्दी से educate हो जाता है तो इन सारी शमश्याओं से related problems को ठीक करने के लिए इस drop का use किया जाता है आपने देखा होगा कई patient ऐसे होते हैं जिने morning erection तक नहीं आते हैं उसमें इस drop का use किया जाता है तो आइए जान लेते हैं इसके कुछ contents के बारे में कि क्या का contents इसमें मिलाएगा है बात करें दोस्तों R41 drops के बारे में सबसे पहले number पे acid force इसमें मिलाएगा है acid force क्या काम करता है सायद आपको जानकारी होगी और जिन patient को नहीं है वो भी मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ only for short form में R41 drop जो होता है इसमें mental debility में बहुती अच्छा काम करता है पहले सारेरी कमजोरी आती है फिर मांसिक कमजोरी सरीर में धीरे धीरे करके आने लगती है तो उसमें acid force का use किया जाता है patient का जो सबाह होता है बहुती जल्दी चिर्चिला होने लगता है और बहुती weakness कमजोरी में हमेशा dull महसूस patients करता है और उन्हें बिल्कुल भी happy नहीं लगता है तो उसमें acid force का use किया जाता है सांती साथ बहुती जल्दी educate problems में हमें patient में देखने को मिलती है performance proper तरीका से नहीं हो पाता acid force में next is content इसमें मिलाया गए दोस्तो agnes castras agnes castras के बारे में आप जानते ही होंगे patients पूरी तरह से सिकार हो जाता है तो उसमें agnes castras का use किया जाता है जो इसमें मिलाया गई है next content इसमें मिलाया गई दोस्तो China चाइना के बारे में साइद आप जानते होंगे जिन patientों को सारे रिक बहुत ज़्यादा कमजोरी होती है जिन patientों को false की problem हो जाती है उसके कारण सरीर में weakness हो जाती है performance proper सरीकर से नहीं हो पाता है ejuculate बहुत ही जल्दी हो जाता है तो उसमें China का use किया जाता है कड़कपन उसमें हमें देखने को नहीं मिलता है तब भी China का use किया जाता है या आप बहुत ज़्यादा cigarette वगीरा पीते हैं कोई ऐसी गंभीर आपको बिमारी हो गई है उसके कारण आपको importance ही आ गई है तो उसमें R41 drop का use किया जाता है next content में मिलाया गए जो demiana sperm count को बढ़ाने के लिए demiana का use किया जाता है demiana यदि आपको low sperm count की problem है testosterone level आपका कम है तो उसमें demiana का use किया जाता है importance is the bell mark की note symptom of this demiana यानि कि sperm count को बढ़ाने के लिए demiana का use किया जाता है sperm count आपके अच्छे रहेंगे तो आप पिताजी बन सकते हैं और performance अच्छी तरह से कर सकते हैं यहाँ इसका bell mark की note symptom है demiana का नेश्ट कंटेन इसमें मिलाया गया दोस्तों कॉनियम मैक के बारे में प्रहा प्रहा सभी जानते हैं जिन परशेंटों को भी prostate की problem हो जाती है old age में आपने देखा होगा 40 plus होते हैं और prostate की उनको problem हो जाती है prostate gland उनकी बढ़ने लगती है जिसके current patient को importancy आने लगती है sperm proper तरीकर से नहीं बन पाता है और erection proper तरीकर से नहीं आते हैं तब कॉनियम मैक का उसमें यूज किया जाता है बहुत ही अच्छा काम करती है next में मिलाई गए दोस्तों testis testis बहुत ही अच्छा काम करती है हैं हमारे sperm account को बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छे इसके काफी effective results हमें देखने को मिले हैं तो यहाँ content इसमें मिलाए गए next content इसमें मिलाए गए दोस्तों fast puras fast puras हमारी debility के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है जिन patient को हमेशा थका थका मैसूस होता है होती है तो fast puras उसमें use की जाती है next content इसमें मिलाए गए दोस्तों CPA के बारे में आप सभी जानते होंगे और नहीं जानते हैं तो आप जान सकते हैं कि CPA बहुत ही अच्छा काम करती है performance proper तरीका से पेसेंट नहीं कर पाता है mental debility, चिरचिड़पन, गुसा यहाँ patient में हमें देखने को मिलता है तब उस case में CPA का use किया जाता है दोस्तों यहाँ सारे contents है जो उसमें मिलाए गए हैं काफी effective है इस का आप use कर सकते हैं बात आती है विसेस कर दोस्तों dose की बारे में कि हम कब तक regularly इस drop का use करें दोस्तों इस drop का use के regular कम से कम 4 से 6 मेने तक आपको करना होता है तब इफेक्टिव विजल्स आपको completely के ओर देखने को मिलते हैं एक कब गुनगुना पानी लेना है उसमें 25 बून सुबा, 25 बून दोफर में 25 बून रात में continue इस drop का आपको use करना है next आता है दोस्तों कि कौन सा परेज हम करें परेज के बारे में सबसे पहले हम जान लेते हैं फिर कौन सी medicine हमें add करनी चाहिए वो भी जनकारी में आपको दे देता हूँ जब भी आप इस drop का use करते हैं तो खटाई का 7 आपको नहीं करना है इस बात का विसे द्यान रखना है बहुत सारे जो पेसेंट्स होते हैं जो इस drop का use करते हैं तो उसके साथ नीबू का 7 भाद जरूर करते हैं तो नीबू का 7 आम का 7 इमली का 7 गुबचुब गुल गप्पे वगिरा जो होते हैं इसका 7 नहीं करना है कच्ची प्याज कच्ची लेसन का 7 नहीं करना है यदि सबजी आमें डल रही है तो आप 7 कर सकते हैं बाकि अलग से सबजीयों का 7 आपको नहीं करना है इन चीजों का परिच करना है अब बात आती है दोस्तो कौन सी medicine हम साथ में add करें ताकि हमें काफी अच्छी result देखने को मिले दोस्तो आपने contents के बारे में जाना ही होगा सबसे पहले दोस्तो आता है अश्वगंदा जो इसमें नहीं मिलाई गई है तो हमें अलग से अश्वगंदा का medicine का शेवन करना है यहां हमारे horse power को बढ़ाती है और testosterone level को increase करने के लिए अश्वगंदा का यूज किया जाता है प्रहे प्रहे सभी passion जानते हैं जावी अश्वगंदा का नाम आता है तो वहाँ पे testosterone level को बढ़ाइने के लिए physical exercise और muscles को gain करने के लिए अश्वगंदा का यूज किया जाता है इसमें हमें साथ में मिला के यूज करना है नेक्स्ट आता है दोस्तो जिंसन इसमें नहीं मिलाया गया है जिंसन हमें इसमें मिला के यूज करना है तो आप यहाँ दो medicine साथ में यूज करें और lycopodium 200 potency में सब्ता हमें एक बार 7 करें 4 dose आपको लेना है बाकी आपकी जितनी भी जो भी complaints है बात दीरे दीरे करके ठीक हो जाएगी अलग से यहाँ combination हमें यूज करने हैं दोस्तो इस तरह से medicine यूज करें आपको काफी factory वजल देखने को मिलेंगे यदि आप किसी गंबीर समस्य से काफी लंबे समय सी सफर कर रहे हैं यदि आप online concertancy लेना जाते हैं तो discussion box के नीचे पूरी जानकारी दी गई है इसके मैं अपना Watson नंबर दे देता हूँ आप हमसे भी online concert कर सकते हैं दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही फिर मिलिंगे नेट्स वीडियो में तब तक लिए जैन जै वारत बंदे मातरम